हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपसे बात करूंगा राजस्थान विश्वविद्यालय UG PG practical training form को लेकर अपडेट सामने आ रही है जो मैं आपको बताने वाला हूं। राजस्थान विश्वविद्यालय के द्वारा एक नोटिस जारी हुआ है जिसमें आपके प्रैक्टिकल ट्रेनिंग फॉर्म चल रहे थे उसकी डेट को एक्सटेंड किया गया है। तो आप कब तक फॉर्म लगा सकते हैं, कैसे फॉर्म लगा सकते हैं, हार्ड कॉपी आपको कहाँ जमा करवानी है, इसके अलावा जो भी अपडेट सामने आ रही है राजस्थान विश्वविद्यालय की उसको मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पैसेंस बनाकर वीडियो का एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी को पता है ऐसे विद्यार्थी जो प्राइवेट स्टूडेंट हैं, जो नॉन कॉलेजेंट हैं, उनके यहाँ पर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के फॉर्म चल रहे थे जिसकी लास्ट डेट 28 फरवरी थी। अब उस डेट को एक्सटेंड कर दिया है और 1 मार्च से लेकर 16 मार्च तक आप अपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के जो फॉर्म हैं वो लगा सकते हैं। जी हाँ, जो प्राइवेट स्टूडेंट हैं, ऐसे स्टूडेंट जो स्वयं पार्टी हैं, जो कॉलेज नहीं जा रहे लेकिन उन्होंने अब एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट लिया है तो वो फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म की जो डेट है वो 16 मार्च कर दी है। फॉर्म आप कैसे भरेंगे तो राजस्थान विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना होगा। जाने के बाद में आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ऑप्शन में जाएंगे और वहां पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके जो फॉर्म नंबर है, जो आपके मेन एग्जाम फॉर्म नंबर है, वो आपको यहाँ पर सबमिट करने होंगे। सबमिट करने के बाद में आपको सब्जेक्ट चूज करनी होगी कि आपका जो प्रैक्टिकल है वो कौन सी सब्जेक्ट का है, और सब्जेक्ट चूज करने के बाद में आपकी जो फीस है, जो फी लगने वाली है ट्रेनिंग की, वो आपको जमा करानी होगी। जमा कराने के बाद आपको हार्ड कॉपी मिल जाएगी और हार्ड कॉपी मिलने के बाद में वो आपका जो एग्जाम सेंटर जो भी आपने चूज किया है, जो भी नज़दीकी आपने आपका जो यहाँ पर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का सेंटर है जो आपने चूज किया है, वहां पर जाके आपको जो है दो दिन के अंतराल में, जैसे आपने आज फॉर्म भर दिया है तो उसके दो दिन बाद तक आप अपनी हार्ड कॉपी जमा करा सकते हैं। तो काफी सारे विद्यार्थी ऐसे होंगे जिन्होंने पहले ही फॉर्म लगा दिया है और आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का जो फॉर्म है वो फिल कर चुके हैं, तो आपकी ट्रेनिंग का यहाँ पर जो शेड्यूल है वो जल्द जारी हो जाएगा। आप अपनी कॉलेज के कॉन्टैक्ट में रहिए, जो भी कॉलेज आपने चूज की है उसके कॉन्टैक्ट में रहिए कि भाई प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कब से स्टार्ट हो रही है। लगभग पंद्रह दिन की आप, आपकी जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग है वो होगी। उसके बाद में आपको रिकॉर्ड भी बनाने होंगे साथ में, जैसे आपकी ट्रेनिंग चल रही है तो रिकॉर्ड भी बनाने पड़ते हैं। जैसे अगर आप बीएससी कर रहे हैं या कोई भी सब्जेक्ट से आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो आपको प्रैक्टिकल फाइल और रिकॉर्ड तैयार करना होगा। उसके बाद में जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी, लगभग दस या पंद्रह दिन की आपकी ट्रेनिंग होती है, और कंप्लीट होने के बाद में आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा। वो सर्टिफिकेट आपकी जब मेन प्रैक्टिकल एग्जाम होंगे उसमें वो काम आएगा। तो आप लोग जो है ट्रेनिंग के लिए सभी फॉर्म लगा दें जिसने अभी तक नहीं लगाया है, और अपने कॉलेज के कॉन्टैक्ट में रहिए। वहीं राजस्थान विश्वविद्यालय की एक और अपडेट सामने आ रही है, वो है पुनर्मूल्यांकन को लेकर, रेवोल्यूशन रिजल्ट को लेकर। काफ़ी सारे बच्चे कमेंट भी कर रहे थे कि सर हमारा रिजल्ट नहीं आया है, हमने फॉर्म भी लगाया था, अभी तक हमने एग्जाम का फॉर्म भी नहीं लगाया उसके चक्कर में। तो आप एग्जाम फॉर्म तो लगा दीजिए, वो तो आपने लगा भी दिया होगा, लेकिन जो मूल्यांकन को लेकर जो दिक्कतें सामने आ रही हैं, काफ़ी सारे बच्चे जिनका रिजल्ट आया है लेकिन रिजल्ट आने के बाद भी नंबर नहीं बढ़े हैं या सेम वैसे ही रिजल्ट आ रहा है, काफ़ी सारी समस्याएं हो रही हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आपने हार्ड कॉपी जमा नहीं करवाई। आपने ऑनलाइन फॉर्म तो लगा दिया लेकिन आपने राजस्थान विश्वविद्यालय के अंदर आपकी जो हार्ड कॉपी है फॉर्म की और जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपने सबमिट नहीं किए हैं। तो अभी भी आपके पास में समय है, राजस्थान विश्वविद्यालय का नोटिस जारी हुआ है अट्ठाईस फरवरी को कि आप राजस्थान विश्वविद्यालय में उपस्थित होकर आप ऑफलाइन जाकर वहां पर अपने डॉक्यूमेंट जमा कराइए, जिससे कि आपका जो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाए। वहीं हम बात करें राजस्थान विश्वविद्यालय यूजी पीजी और बीएड के जो एग्जामिनेशन फॉर्म चल रहे हैं उसको लेकर, तो आप सभी को पता है कि सेकंड ईयर और फाइनल ईयर के जो फॉर्म है उसकी लास्ट डेट बिना किसी विलंब शुल्क के साथ में तीन मार्च है, तो तीन मार्च तक आप अपना फॉर्म फिल कर दीजिए। वहीं बीएड की बात करें तो बीएड के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं अट्ठाईस फरवरी से और छह मार्च तक बिना किसी विलंब शुल्क के साथ में आपके फॉर्म भरे जाएंगे। तो जो बीएड वाले विद्यार्थी हैं, चार वर्षीय BSc BEd, BA BEd integrated course, इसके अलावा दो वर्षीय बीएड वाले जो स्टूडेंट हैं वो अपना फॉर्म फिल कर दीजिए। छह मार्च आपकी लास्ट डेट है, उसके बाद में फिर आपका अतिरिक्त शुल्क लगना स्टार्ट हो जाएगा। साथ ही अगर आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि एसएससी की जो आने वाली वैकेंसीज हैं उनका कैलेंडर जारी हो चुका है। एसएससी के अलावा अगर आप कोई सी भी ऐसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें स्टैटिक जीके और जनरल साइंस आती है, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी प्रोफाइल पर और मेरी रेगुलर प्लस क्लास और स्पेशल क्लास ले सकते हैं। अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म पर मैं वहां पर जो है प्लस एजुकेटर हूं और आप मुझसे जुड़ने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से learning app Unacademy learning app download करना होगा। लर्निंग ऐप को आपने डाउनलोड कर लिया, डाउनलोड करने के बाद उसको रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी। कैटेगरी आप लोग सेलेक्ट करें एसएससी नॉन टेक्निकल और मेरा नाम सर्च करें अरविंद कुंडारा। अरविंद कुंडारा जैसे मेरा नाम सर्च करेंगे मेरी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। प्रोफाइल ओपन होने के बाद आप मुझे फॉलो कर लें। फॉलो करने के बाद में रेगुलर मेरी क्लासेज होती हैं, मैं पूरा आपको टाइमिंग बता देता हूं। मैं प्लस एजुकेटर हूं तो प्लस भी मेरे कोर्स आते रहते हैं और फ्री क्लास तो मेरी रेगुलर होती है। अभी जो मेरी फ्री क्लास है वो कल सुबह आठ बजे होने वाली है। कल सुबह आठ बजे फ्री क्लास है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। और क्लास के लिए अगर आप पहली बार क्लास देख रहे हैं तो आपसे कोड मांगेगा, वो कोड आप लगा देना। कोड है genuine ten, G E N U I N E ten. अगर आप वो लगाते हैं तो क्लास ओपन हो जाएगी और आप पूरी क्लास देखें। और अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो आप जितनी भी अपकमिंग क्लासेज हैं उनको भी देख सकते हैं। तो लास्ट वीडियोस में ज्यादातर कॉलेज विद्यार्थियों की कमेंट सामने आ रहे हैं कि सर एग्जाम कब तक होगी, एग्जाम फॉर्म तो स्टार्ट हो चुके हैं सभी के, लेकिन एग्जाम कब तक हो सकती है। तो मैंने आप सभी को हर वीडियो में एक ही बात बता रहा हूं कि अप्रैल में ही आपकी एग्जाम स्टार्ट होगी, क्योंकि ज़्यादा समय नहीं दिया जाएगा कि भाई आपके एग्जाम फॉर्म पहले भर गए हैं और आपको दो महीने के बीच में समय दे रहे हैं। इतना समय राजस्थान विश्वविद्यालय के पास में भी नहीं है और आपके पास में भी नहीं है, क्योंकि आपको भी आगे जाके एंट्रेंस देने हैं। आप सभी को पता है पीटीटी के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, तो वो भी आपको प्रिपरेशन करनी है। तो जल्दी ही आपके जो एग्जामिनेशन है वो स्टार्ट होंगे, मिड अप्रैल या लास्ट अप्रैल से आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। आप लोग प्रिपरेशन करते रहिए, ज़्यादा समय आपके पास में है नहीं है, आप सभी को पता है। प्रिपरेशन को लेकर मैं काफ़ी सारी वीडियोस बना रहा हूं, आप देखते रहिए कॉपी में कैसे लिखें, किन बातों का ध्यान रखें कॉलेज एग्जाम के लिए, और भी वीडियोज आती रहेंगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिसने अब तक Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया है कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट है, जो भी पीडीएफ है, हम वहां पर शेयर कर देते हैं। तो genuine classes का टेलीग्राम है, वहां पर ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। इस प्रकार की और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।